Hello everyone, welcome back to Organise Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो शिक्षा निदेशालय दिल्ली सरकार द्वारा दिनांक 25 अक्टूबर 2021 के लिए हिंदी की कार्यपत्रिका क्रम संख्या छियानवे ए पाठ्य पुस्तक रिमझिम से ली गई है। ये कक्षा चार की वर्कशीट है। पाठ का नाम है थप रोटी थप दाल। यहाँ विद्यार्थी अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने शिक्षक या शिक्षिका का नाम लिखेंगे। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। बच्चों, पाठ थप रोटी थप दाल को आपने अच्छी तरह पढ़ लिया होगा। आइए इस पाठ से कुछ नया सीखते हैं। नीचे दिए गए संकेत शब्दों की मदद से पाठ की पंक्तियों को पूरा कीजिए। तो ये संकेत शब्द है और ये पाठ की पंक्तियां हैं, तो इनको देखते हैं। पहला क्या है, बच्चे रोटी का खेल खेलना चाहते थे, तो यहाँ आएगा रोटी। ख में क्या है, बच्चों ने बची हुई रोटी और दाल छींके पर रख दी थी। ग में क्या आएगा, नीना बिल्ली बनकर सारी चीज़ें खा जाती है। घ में चुन्नू और टिंकू को पहले बाजार से साग सब्जी लाने का काम दिया गया। ठीक है, आगे देखते हैं अब। निम्नलिखित शब्दों का मिलान उनके अर्थ के साथ कीजिए। ये शब्द हैं और ये उनके अर्थ हैं। तो पहले जैसे एक करके दिखाया, उत्साह, उत्साह का अर्थ होता है जोश। ऐसे ही पंक्ति, पंक्ति का मतलब होता है कतार, तो इससे मिलाया। प्रयत्न का मतलब होता है कोशिश और आश्रय का मतलब होता है हैरानी। तो इस तरीके से हमने इनको मिला दिया। आगे देखते हैं, नीचे लिखे वाक्यों को ध्यान से पढ़िए और बताइए कि पाठ में ये वाक्य किसने किससे कहे थे। तो जैसे एक हमें बताया गया है, वाक्य है क्या है, नहीं मुन्नी इन दोनों से दाल बनवाएंगे। ये किसने कहा था, नीना ने। किसको, मुन्नी से। तो दूसरा क्या है, तो सरला तू क्या करेगी, तो ये किसने कहा था, ये कहा था मुन्नी ने। किससे, सरला से। फिर अगला है मुझको लगी करारी भूख, ये किसने कहा था, टिंकू। तो ये आप स्पेलिंग ठीक कर लेना, ये इस तरीके से लिखेंगे आप, टिंकू ने किसको कहा था, चुन्नू से। और चौथा है अरे हाँ चल जल्दी से दाल पकाई, ये किसने कहा था, चुन्नू ने। किससे, मुन्नी से। तो इस तरीके से आप इनको कंप्लीट करेंगे। अगला है अब आओ बातचीत करें। प्यारे बच्चों, साथ दिए गए चित्र को ध्यान से देखिए, ठीक है। आपको क्या लगता है कि चित्र में दिख रहे औरत, आदमी और बच्चा क्या बातें कर रहे होंगे? अनुमान लगाकर उनके संवाद बातचीत को ज़ोर ज़ोर से बोलिए और अपनी कॉपी में लिखिए। तो आपको ये जो संवाद है ये अपने ज़ोर से बोलना और अपनी कॉपी में लिखना है। तो जैसे देखो ये बच्चा कह रहा है पापा देखो मैं कितनी, तो देखो कितनी की स्पेलिंग ठीक कर लेना आप, ये यहाँ पर इस तरीके से लिखेंगे। मैं कितनी तेज़ साइकिल, साइकिल की भी ठीक कर लें, साइकिल की क्या हो जाएगी इस तरीके से।
तो मैं कितनी तेज़ साइकिल चला रहा हूँ, ये हो जाएगा बच्चे का संवाद। फिर पापा क्या कह रहे हैं, बेटा धीरे चलाओ, और मम्मी भी क्या कह रही है, बेटा ध्यान से चलाओ। तो इस तरीके से आप ये जो संवाद है ये ज़ोर से बोलेंगे और अपनी कॉपी में लिखेंगे और कितनी और साइकिल की स्पेलिंग ये ठीक कर लेंगे। और अभिभावकों के लिए एक सुझाव रहेगा कि यदि संभव हो तो बच्चों को घर में सब्जियां उगाने के लिए प्रेरित कीजिए, जैसे कि धनिया, टमाटर, भिंडी, आलू, इस तरीके की सब्जियां जो है ये लगाने के लिए आप बच्चों को प्रेरित कर सकते हैं। तो आशा है आपको ये वर्कशीट समझ में आई होगी। अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और इसी के साथ साथ कोरोना से बचने के लिए अपने हाथों को साबुन व पानी से नियमित रूप से धोते रहना है। तो आशा है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।